नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 27, 28 और 29 जून तुला राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, आपको बता दें कि इस महीने के अंतिम तीन दिन आपके जीवन में क्या परिवर्तन करने वाले हैं, क्या खुशखबरियां देने वाले हैं और यह अंतिम महीने के तीन दिन क्या देकर जाने वाले हैं। ग्रह गोचर के आधार पर सटीक भविष्यवाणी हम आपको बताएंगे कि यह ग्रह गोचर का आने वाले तीन दिनों में आपके राशि में प्रवेश करेंगे एक ऐसी शुभ समाचार जिससे दोस्तों आपके भाग ही बदल जाएंगे और अब आने वाले अगले नए महीनों में आप इतनी तरक्की करेंगे, इतनी कामयाबी प्राप्त कर लेंगे कि दोस्तों आप 20 साल में अब इतनी तरक्की नहीं प्राप्त किए होंगे। जी हाँ दोस्तों, अब आपके कुंडली में स्वयं कुबेर देवता प्रस्थान कर गए हैं और आपको पता होगा कि दोस्तों जिसके भाग में, जिसके नसीब में यह देवता का आशीर्वाद एक बार मिल जाता है तो दोस्तों भगवान से ही मिल लेता है। जी हाँ दोस्तों, और अब यह चमत्कार आपके कुंडली में देखने को मिल रहा है। अब आप दिन दुगुनी और रात चौगुनी तरक्की प्राप्त कर लेंगे। इसलिए दोस्तों आपसे अनुरोध है कि वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आप आने वाले इस नए महीने की शुरुआत शानदार करना चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों अंत में एक उपाय भी दिए गए हैं जिन्हें करने से आने वाला पूरा महीना सुधर जाएगा, पैसों से भर जाएगा। बस आपको थोड़ा सा कीमती समय इस वीडियो को देना होगा। गारंटी है कि आपका समय बर्बादी बिल्कुल भी नहीं होगी। और दोस्तों इनके साथ साथ आपके आने वाले इन दिनों में कौन-कौन से क्षेत्रों से लेकर सावधान रहने होंगे, कौन-कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे, आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में कौन-कौन से बड़े बदलाव होने वाले हैं, कौन-कौन से बड़े चमत्कार होने वाले हैं। उससे पहले दोस्तों जो भी कुबेर देवता और महाकाल का सच्चे भक्त हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं, एक लाइक अभी जरूर करें और कमेंट बॉक्स में जय महाकाल जरूर लिखें ताकि महाकाल का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो सके और कुबेर महाराज के आशीर्वाद से आप धन प्राप्ति कर सके। तो आइए दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं एक बहुत ही अच्छे विचार से, जो कि दोस्तों आप सभी के जीवन काल में एक बेहतरीन इच्छा शक्ति महसूस होगी कि जो कमजोर होते हैं वही किस्मत का रोना रोते हैं, जो कमजोर होते हैं वही किस्मत का रोना रोते हैं, जिन्हें उगना होता है वो पत्थर का सीना चीर कर भी उगते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपके कितने लोग पहचानते हैं ये मायने नहीं रखता, आपको कितने लोग पहचानते हैं ये मायने नहीं रखता, बल्कि किस वजह से पहचानते हैं वो बहुत मायने रखता है। इसी के साथ बीते कल का अफसोस और आने वाले कल की चिंता दो ऐसे चोर हैं जो हमारे जीवन की खूबसूरती को चुरा लेते हैं। बीते हुए कल का अफसोस और आने वाले कल की चिंता दो ऐसे चोर हैं जो हमारे आज की खूबसूरती को चुरा लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे इन बातों से सहमत हैं तो वीडियो को अभी लाइक जरूर करें। दोस्तों, इन दिनों में ग्रह गोचर आपको बहुत कुछ बेहतर देने के लिए कोशिश कर रहे हैं। समय का सम्मान करें और उद्यमशील रहें। इसे अपने अंदर अद्भुत आत्मविश्वास महसूस करेंगे। साथ ही आपके कार्य क्षमता में भी वृद्धि आएगी। युवाओं को कोई मन मुताबिक उपलब्धि भी मिलेगी। दोस्तों, दिन की शुरुआत में कुछ चुनौतियां रह सकती है, लेकिन दोपहर बाद परिस्थितियां आपके पक्ष में बहुत ही अनुकूल है। आपके काम स्वतः ही बनने शुरू हो जाएंगे। संतान संबंधी कुछ सूचना मिलने से मन प्रसन्न रहेगी। वर्तमान ग्रह स्थिति आपके लिए कुछ बेहतरीन परिस्थितियां बना रही है। अपने अंदर छिपी हुई प्रतिभा को पहचानें और उसे उपयोग करें। आज कुछ धनदायक स्थितियां भी बनेगी। साथ ही इस समय बनाई गई योजना निकट भविष्य में शुभ अवसर प्रदान करने वाली है। दोस्तों, विद्यार्थियों को प्रतिस्पर्धा संबंधी कार्यों में सफलता मिलने की पूरी संभावना है, इसलिए अपनी ऊर्जा का भरपूर उपयोग करें। दोपहर बाद अप्रत्याशित लाभदायक स्थितियां बन रही है, इसके लिए कोई यात्रा भी संभव है। दोस्तों, दिन व्यवस्था पूर्ण रहेगा और आपको अपनी मेहनत के अनुरूप उचित परिणाम भी मिलेंगे, परंतु इसके लिए कर्म प्रधान तो होना ही पड़ेगा। अपने ऊर्जा का भरपूर इस्तेमाल करें। भूमि अथवा वाहन से संबंधित कोई काम हो सकता है। दोस्तों, समय की गति आपके पक्ष में बेहतरीन बनी हुई है। अपनी ऊर्जा और कार्य क्षमता का भरपूर सदुपयोग करें। कुछ समय से आप जिन कार्यों के लिए प्रयासरत थे, आज उन कार्यों का पूर्ण होने का समय आ गया है। आपको अपनी मेहनत के अनुरूप शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। वहाँ को अपने करियर से संबंधित कोई खुशखबरी मिल सकती है। तो संतान की एडमिशन को लेकर चल रही किसी समस्या का समाधान मिलने से मन में सुकून रहेगा। घर में कोई धार्मिक अथवा मनोरंजन संबंधी कार्यों की प्लानिंग होगी तथा घर में सकारात्मक व्यवस्था बनी रहेगी। दोस्तों, वही बात कर लेते हैं नेगेटिव की। दोस्तों, सोच विचार करने से लाभदायक मौका हाथ से निकल भी सकते हैं, इसलिए योजनाओं को तुरंत क्रियान्वित करने का प्रयास करें। साथ ही बाहरी व्यक्तियों का हस्तक्षेप भी आपके लिए परेशानी का कारण बन सकता है, इसलिए सावधान रहें। और आपकी लापरवाही अथवा कोई गलत निर्णय मानहानि का कारण बनेगा, इसलिए कोई भी कदम उठाएं तो सोच समझ कर ही उठाएं। कुछ अनावश्यक खर्चे बने रहेंगे, परंतु साथ ही धन लाभ संबंधी स्थितियां भी बनेगी, इसलिए अधिक परेशान होने की जरूरत नहीं है। भविष्य को लेकर चिंता करना व्यर्थ है। वर्तमान स्थिति पर ही अपना ध्यान केंद्रित रखें। अपनी चीजों को संभाल कर रखें, क्योंकि खोने या चोरी होने के योग बन रहे हैं। विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई पर ज्यादा फोकस रहने की जरूरत है। दोस्तों, व्यवसाय स्थल पर कार्य प्रणाली में कुछ बदलाव लाने की आवश्यकता है। साथ ही स्टाफ और कर्मचारियों पर भी कड़ी नजर रखें। हालांकि रुकी हुई पेमेंट आने से आर्थिक परेशानियां हल होगी।
नौकरी पेशा व्यक्तियों के तरक्की के योग बन रहे हैं। बाहरी स्रोतों से संपर्क बनेंगे जो कि लाभदायक भी रहेंगे। व्यावसायिक पार्टियों के ऑर्डर समय पर पूरा हो जाएंगे। अपनी योजना को गुप्त रखें क्योंकि लीक हो सकती है। सरकारी सेवारत लोग किसी भी तरह के गैर कानूनी कार्य में रुचि न लें। इसमें व्यवसाय संबंधी किसी भी कार्य में दूसरों पर भरोसा न करें तथा अपनी योग्यता पर ही विश्वास रखें। मशीनरी आदि से जुड़े व्यवसाय में लाभदायक अनुबंध प्राप्त होंगे। दोस्तों, वर्तमान व्यवसाय में जो भी काम चल रहे हैं उनसे संबंधित कुछ सावधान आ सकते हैं। दोस्तों, वही बात कर लेते हैं लव लाइफ की। घर परिवार में सामंजस्यपूर्ण वातावरण रहेगा। प्रेम संबंधों में नजदीकियां बढ़ेगी जिससे मन प्रफुल्लित रहेगा तथा पारिवारिक लोगों में भी इंजॉय करेंगे। पति पत्नी एक दूसरे पर विश्वास संबंधों को मजबूत रखेगा। प्रेम प्रसंगों में भी नजदीकियां बढ़ेगी। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के लेकर देखा जाए तो स्वास्थ्य ठीक रहेगा, परंतु गर्मी के मौसम की वजह से लापरवाही बिल्कुल ना करें, व्यवस्थित दिनचर्या रखें। दोस्तों, मौसम के बदलाव की वजह से सिर में दर्द, चक्कर आना जैसी दिक्कतें महसूस हो सकती है, परंतु चिंता की कोई बात नहीं है। दोस्तों, तनाव का प्रभाव आपकी पाचन क्रिया पर पड़ेगा। हेल्थी खान पान लें और तनाव मुक्त होने के लिए योगा का सहारा लें। चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, सप्ताह के किसी दिन भी पूजा में भगवान भोलेनाथ को अक्षत यानी चावल अर्पित करें। ध्यान रहे, चावल खंडित यानी टूटा ना हो। सोमवार के दिन दही, सफेद वस्त्र, दूध और शक्कर का दान करना श्रेष्ठ माना जाता है। इन चीजों का दान करने से भगवान भोलेनाथ अपने भक्तों पर प्रसन्न होते हैं। दोस्तों, वही बात कर लेते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग ब्लू है और भाग्यशाली अंक चार है। दोस्तों, भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय भोलेनाथ जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।